prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं फिरोज हाशमी, आप देख रहे हैं prahar times. महाराष्ट्र के सामाजिक न्याय मंत्री पर रेप का आरोप लगा, लेकिन अभी तक एफआईआर दर्ज नहीं हुआ। लेकिन महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने कहा, कानून से बड़ा कोई नहीं। मुंडे पर लगे आरोपों पर पार्टी के प्रमुख यानी एनसीपी के sharad panwar गंभीर बताया है, लेकिन मंत्री पद पर बने रहेंगे मुंडे। और इसे इसलिए बीजेपी ने जो है एनसीपी के sharad panwar को घेरने की कोशिश कर रही है और आरोप लगा रही है वो धनंजय मुंडे को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि जिस तरह के बयान बाजी हो रही है, इसके बीच एक बयान और जो सामने आ रही है वो ये कि ये बात सच नहीं है, बचाने की कोशिश नहीं बल्कि पुलिस अपना काम कर रही है, चाहे मंत्री हो या अधिकारी, कानून से बड़ा कोई नहीं। और जब पूछा गया अभी तक एफआईआर दर्ज क्यों नहीं हुई है, तो उन्होंने कहा पुलिस जांच कर रही है, उन्हें जांच की पूरी आज़ादी है और उचित समय पर उचित कार्रवाई करेंगे। आपको बता दें, मुंबई के रेणु शर्मा ने आरोप लगाया है कि धनंजय मुंडे 2007 से उनका बलात्कार कर रहे हैं। वही मुंडे ने गलत बताते हुए इसे ब्लैकमेल करार दिया है और कहा है इस गायिका की बहन करुणा शर्मा के साथ रिलेशनशिप में थे, जिससे उनके दो बच्चे हुए। इस तरह की बयान आते ही महाराष्ट्र की राजनीति में तूफान आ गया। गुरुवार को इसी मुद्दे पर पार्टी के प्रमुख sharad panwar, उप मुख्यमंत्री अजीत पवार, गृह मंत्री अनिल देशमुख प्रफुल्ल पटेल के घर पर बैठक की थी। पवार ने आरोपों को गंभीर बताया, तभी इसमें एक और मोड़ आ गया। बीजेपी और शिवसेना के कुछ नेताओं ने आरोप लगाया मुंडे पर आरोप लगाने वाली महिला ने उन्हें भी तंग किया था, जिससे मुंडे को बल मिला कि उन्हें ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रही है। यही नहीं, एक बयान सामने और आया। बीजेपी नेता कृष्णा हेगड़े ने बताया पिछले कई सालों से महिला उनके पीछे लगी हुई है, लेकिन उन्होंने अपने पास नहीं भटकने दिया। इसके बाद सिलसिला खत्म नहीं हुई। मनसे ने मनीष घुरी भी पुलिस के पास पहुंचे और शिकायत की। रेणु शर्मा उन्हें भी ब्लैकमेल कर रही है। यही वजह है कि पुलिस जांच में जुटी है और यही तय हुआ है जब तक आरोप सिद्ध नहीं हो जाते तब तक मंत्री पद से हटाया नहीं जाएगा। जाहिर है धनंजय मुंडे के लिए बड़ी राहत है। बीजेपी इस पर काफ़ी हमलावर है। उनका कहना है मुंडे को पद से नहीं हटाना शर्मनाक है। पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने मांग की है, सच्चाई सामने आनी चाहिए। बीजेपी अध्यक्ष पाटिल ने कहा, रेणु शर्मा के आरोपों एवं मुंडे के एक महिला से पंद्रह सालों से संबंधों की अपने जीवन में की गई अनैतिकता का मामला अलग है। ऐसे में एनसीपी भ्रमित करने का प्रयास कर रही है, जबकि मुंडे ने करुणा शर्मा से जन्मे जिन दो बच्चों को बताया है, उनका उल्लेख मुंडे ने चुनाव आयोग में पेश एफिडेविट में नहीं किया था। बहरहाल अब सारा मामला जांच पर रुका है, थमा है। जांच रिपोर्ट आने के बाद ही एक्शन होगा। जिस तरह से बयानबाजी चल रही है, अगर आरोप सिद्ध हुए तो धनंजय मुंडे पर कार्रवाई होगी। गृह मंत्री ने पहले ही कहा है, कानून से बड़ा कोई नहीं। और इसी के साथ समाज राजनीति से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे prahar times.